यह उनके लिए उत्सावर्दक है जो देश के सामान ये मानवी के तल्यान के लिए तमिटेड है जो देश के उजवल भविश्य के लिए समर्पित है विशेश कर सभी समाजों की सभी समूहों की शहर और गाओं की महिलाएं सभी समाज के सभी समूहों के गाओं और शायर के युवां हर समुदा के समाज के किसान और मेरे देश के गरीब ये चार ऐसी महत्वकून जातिया है जिनका एंपावर्मेंट उनको भविश्च को सुनिशित करने वाली थोस योजनाएं और लास्ट माइल डिलिवरी इन उसलों को लेकर के जो चलते हैं उन्हें भरपूर समर्फन मिलता है और जब गुड़ गवर्नन्स होता है पूर्मतया जन हीत के लिए समर्पन होता है तो एंटी इंकंबंसी ये शब्द इरेलेमेंट हो जाता है और हम लगातार ये देख रहे हैं कोई उसको प्रो इंकंबंसी कहें कोई उसे गुड गवर्नन्स कहें कोई उसे ट्रांसपरंसी कहें कोई उसे राष्ट हित की जन हित की ठोस योजनाय कहें लेकिन ये लगातार अनुभव आ रहा है और इतने उत्तम जनादेश के बाद आज हम संसत के इस नए मंदीर में मिल रहे हैं इस संसत भवन के नए परिशर का उद्गाटन हुआ तब तो एक छोटा सा सत्र था अई तिहांसिक निर्णे हुआ था लेकिन इस बार लंबे समय तक इस सदन में कारे करने का आउसर मिलेगा नया सदन है छोटी मुटी अभी भी शायद गवस्ताओं में कुछ कमिया महसूस हो सकती है जब लगातार काम चलेगा संसदों और विजिटर्स को भी मीडिया के लोगों को भी ध्यान में आएगा कि इसको जरा आगर ठीक कर लिया जा तो अच्छा होगा और मुझे विश्वास है कि आदर्निय उप्राश्पति जी और आदर्निय स्पीकर महोदय के नेतुत्वों में उन चीजों की तरफ पूरी तरह निगरानी है और आपसे भी मैं कहूंगा कोई चीज जैसे छोटी मुटी आपके ध्यान में आए तो जुरूर आप ध्यान अकर्षित करना क्योंकि यह चीजे जब बनती हैं तो आवश्यक्ता के अनुसार बदलाव की भी ज़रूरत होती है देशने नकारात्वक्ता को नकारा है